जय हिंद साथियों, आप यहाँ पर नोटिफिकेशन देख सकते हैं। ये नोटिफिकेशन जारी किया गया हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा और इसका नोटिफिकेशन डेट रखा गया है 30/12/2022 और ये जो फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ है 30/12/2022 से ही भरना स्टार्ट हुआ है और ये फॉर्म भरा जाएगा आपका 13/1/2023 तक, अर्थात इसका जो अंतिम तिथि रखा गया फॉर्म भरने का 13 जनवरी 2023 रखा गया हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा। और इसमें जो फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे केवल आईटीआई के छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, जो कि यहाँ पर साफ तौर पे लिखा गया है। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो इसके बारे में इसकी पूरी जानकारी डिटेल में दी गई है, जैसे कि योग्यता की कि फॉर्म भरने वाले छात्रों की योग्यता क्या होगी इसका। तो देखिए इसमें साफ तौर पर लिखा गया आपका जो होगा 10+2 होगा और यहाँ पर 10वीं कक्षा उनके समतुल्य परीक्षा उत्तीर्ण हो या किसी अन्य मान्यता प्राप्त औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान से आपने एनसीवीटी से या एससीवीटी से आईटीआई कर रखा है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें ध्यान रखिएगा, जो छात्र एक साल का कोर्स किए हैं वो लोग भी फॉर्म को अप्लाई करेंगे और जो छात्र 2 साल का कोर्स किए हैं वो लोग भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर ट्रेड के बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है, किन किन ट्रेडों के लिए वैकेंसी निकल के आ रही है। तो ट्रेड यहाँ पर क्रम वाइज आप देख लीजिए। पहला ट्रेड आपको देखने को मिल जाता है फीटर, दूसरा आपको टर्नर, तीसरा मशीनिस्ट है, इसके बाद वेल्डर है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक है, इलेक्ट्रीशियन है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है, इसके बाद रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग है और इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक रखा गया, कोपा रखा गया, यहाँ पर ड्राफ्टमैन सिविल है, सप्लाई प्रौद्योगिकी है और पेंटर है और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है कारपेंटर, सिलाई आपका ये प्रौद्योगिकी रखा गया, जो कि इसमें बहुत ही कम आपको सीट देखने को मिलती है, लेकिन यहाँ पर पोस्ट ही दिया गया, ये बड़ी बात है। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो एक और आपको सीट यहाँ पर देखने को मिल जाती है, जो कि ऑटोमोबाइल के अंतर्गत ये आपका जारी किया गया। तो टोटल यहाँ पर जो ट्रेड निकल के आ रहे, टोटल 15 ट्रेडों के अंतर्गत इस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया, जो आप किसी भी राज्य के रहने वाले हैं आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देते हैं। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर इसके बारे में कुछ जानकारी दिया गया है, जैसे कि आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जो छात्र 2020 में, 2021 में या 2022 में आईटीआई पास किया है, चाहे वो एनसीवीटी से आईटीआई पास किए हों या एससीवीटी से आईटीआई पास किए हों, वही लोग केवल फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इससे पहले आपने 2018 में या 2017 में या 2016 में यदि आपने आईटीआई कंप्लीट किया है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर पढ़ने को मिल जाता है कि आपका जो सर्टिफिकेट होना चाहिए वो एनसीवीटी और यहाँ पर एससीवीटी से ही होना चाहिए, अलग से आपका नहीं होना चाहिए। और इसमें ध्यान रखिएगा, बहुत सारे छात्र पूछते हैं कि सर हमारा अभी आईटीआई का रिजल्ट नहीं आया है, अपेयरिंग है, तो क्या हम फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं? तो बिल्कुल नहीं, अपेयरिंग वाले इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर साफ तौर पे लिखा गया है कि आईटीआई पास सर्टिफिकेट धारक होना चाहिए और अपेयरिंग, रिजल्ट आउटडेट इत्यादि अभ्यर्थी योग्य नहीं माने जाएंगे। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा जो भी छात्र फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं।
नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर वेरिफिकेशन ट्रेड की जो योग्यता रखी गई इसमें आप पढ़िए। इसमें लिखा गया अभ्यर्थी ने इंटरमीडिएट की परीक्षा निम्नलिखित विषय में से किसी भी एक विषय के साथ 2020, 2021 या 2022 में उत्तीर्ण किए हो और निम्नलिखित वेरिफिकेशन ट्रेडों के लिए आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे। तो यहाँ पर जो आपका रखा गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो जो इसका जो रखा गया है वोकेशनल जो ट्रेड सूची रखा गया आपका यहाँ पर देखने को मिल जाता है। जो छात्र यहाँ पर बारहवीं के अंतर्गत फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं वो लोग यहाँ पर इन ट्रेडों से आप होने चाहिए। यहाँ पर रखा गया ऑटोमोबाइल है, ऑडियो विजुअल है, हेल्थ वर्कर है, स्टोनो है और यहाँ पर अकाउंटेंसी देखने को मिल जाता है। लेकिन आईटीआई के छात्र आप इस पर ध्यान ना दीजिएगा। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है इसके बारे में कुछ अदर जानकारी, जैसे कि बहुत सारे छात्र यहाँ पर पूछते हैं कि सर हमको अप्रेंटिसशिप करने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा। तो देखिए यहाँ पर आपको अप्रेंटिसशिप करने के लिए आपको सबसे पहले अप्रेंटिसशिप की ऑफिशियल जो वेबसाइट है वहां पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यदि आप रजिस्ट्रेशन नहीं करते तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर लेंगे तो सबसे पहला प्रोसेस आपको रजिस्ट्रेशन ही मांगेगा। तो रजिस्ट्रेशन आप नहीं किए होंगे तो कैसे आप इसमें रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर पाएंगे, तो रजिस्ट्रेशन करना जरूरी है। दूसरी बात ध्यान रखिएगा, जिसमें यहाँ पर साफ तौर पर लिखा गया कि जो स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई करें वो अपना यहाँ पर आईटीआई के पास अभ्यर्थी इस परीक्षा के पात्र नहीं, मतलब कि जो सीओई कोर्स में आईटीआई पास अभ्यर्थी हैं वो लोग इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाए, मतलब कि जो सेंटर एक्सेलेंस है वो लोग इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे, इसको ध्यान रखिएगा। इसके बाद उस पांचवें नंबर पे आप पढ़ेंगे, इसमें कहा जा रहा है कि केवल भारतीय राष्ट्रीयता के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, मतलब कि आप यदि इंडियन है, किसी भी राज्य के आप रहने वाले फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी आप राज्य के रहने वाले हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इसका जो यहाँ पर कुछ फॉर्म भरने का इन्होंने प्रोसेस बता रखा है, जिसके बारे में आप पढ़ेंगे तो आपको जानकारी मिल जाएगा। ये आपके जो यहाँ पर अवधि रखा गया है इसके बारे में बताया गया। तो इसमें जो आपको ट्रेनिंग दी जाएगी वो एक साल की ट्रेनिंग दी जाएगी, इससे आपका अधिक ट्रेनिंग नहीं दी जाएगी। और इसमें आपको पूरा आपको लिख के प्रमाण सहित यहाँ पर देना है कि हमको एक साल इसमें ट्रेनिंग करना है, क्योंकि यहाँ पर ट्रेनिंग के बाद जो है इसमें आपको जॉब मिल जाएगा ऐसा भी ये नहीं है, क्योंकि यहाँ पर साफ तौर पे इन्होंने नोट में लिख रखा है, जिसको आप यहाँ पर पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने पहले ही पढ़ लिया, तो इसको आप ध्यान से समझ लीजिएगा। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर अभ्यर्थियों की आयु के बारे में बताया गया कितने वर्ष के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो अठारह से सैंतीस सॉरी सत्ताईस वर्ष आपका उम्र होना चाहिए। जो छात्र अठारह से सत्ताईस वर्ष के हैं वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन जो छात्र एस सी के अंतर्गत आते हैं उनके लिए यहाँ पर पाँच वर्ष की छूट है और जो छात्र ओबीसी के अंतर्गत आते हैं उनके लिए यहाँ पर तीन साल की छूट रखी गई है, ध्यान रखिएगा। और जो छात्र दिव्यांग है वो लोग यहाँ पर देख सकते हैं उनके लिए यहाँ पर दस वर्ष की छूट रखी गई है।
तो यहाँ पर काफ़ी छूट के बारे में जानकारी दी गई, तो जो छात्र जिस कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं वो अपना यहाँ पर देख लीजिएगा। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो आपको बताया गया कि आईटीआई व्यवसाय में आवेदन करने से पूर्व आपको क्या करना है, अप्रेंटिसशिप इंडिया डॉट ऑर्ग पर आपको रजिस्ट्रेशन करना है। और रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है यदि आपको जानकारी नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है एक वीडियो का, आप उस पर क्लिक कीजिएगा लिंक पे और वो वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद अपने मोबाइल के द्वारा आप आसानी से स्टेप बाय स्टेप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, क्योंकि मैंने पूरा प्रोसेस आपको हिंदी में और यहाँ पर मोबाइल के द्वारा बता रखा है, तो कोई भी दिक्कत नहीं होगा। नीचे आप आएंगे साथियों तो ये जो फॉर्म है आपका कैसे भरा जाएगा इसके बारे में यहाँ पर बताया गया। तो देखिए यहाँ पर फॉर्म भरने के लिए आपको क्या करना होगा, ये जो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये प्रोसेस, ये आपका इसका लोकेशन दिया गया है और ये जो फॉर्म है आपका ऑफलाइन भरा जाएगा। जी बिल्कुल ऑफलाइन ये आपका फॉर्म भरा जाएगा, जिसका यहाँ पर लोकेशन दिया गया है। फॉर्म भर के आपको डाक द्वारा इस लोकेशन पे भेजना है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि फॉर्म भरने के बाद इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट अटैच करना है, तो इसके बारे में भी आपको जानकारी दे देते हैं। देखिए इसमें जो आपको डॉक्यूमेंट अटैच करना है, जिसमें आपको पहले नंबर पर हाई स्कूल का प्रमाण पत्र रहेगा, दूसरे नंबर पर आप इंटरमीडिएट का किए हैं तो इंटरमीडिएट का लगा सकते हैं। यदि आप 10वीं के बाद आप डायरेक्ट आईटीआई किए हैं तो 12वीं की कोई जरूरत नहीं है। तीसरे नंबर पर आईटीआई अंक प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए और इसके बाद ध्यान रखिएगा ये आपका इंटरनेट डाउनलोड से भी होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आपके पास यदि रिजल्ट आ गया, बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जैसे कि आईटीआई का एग्जाम दे चुके हैं, रिजल्ट उनका आ चुका है लेकिन कॉलेज पे रिजल्ट नहीं आया है, तो वो लोग क्या करेंगे, यहाँ पर जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से भी आप अपना रिजल्ट डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। फोर नंबर पे आप देखेंगे तो इसमें कहा जा रहा है कि आईटीआई आपका जो होना चाहिए उसमें नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट की छाया प्रति होनी चाहिए। हालांकि जो छात्र यहाँ पर बहुत सारे हैं जो कि एनसीवीटी या एससीवीटी से किए हैं, तो वो लोग बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, आपके पास जिसका है वो यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए 5 नंबर पे आपको देखने को मिल जाता है एनसीवीटी एमआईएस पोर्टल पर आईटीआई अप्रेंटिसशिप पंजीकरण प्रोफाइल की छाया प्रति। मैंने आपको पहले ही बताया कि आप यदि कोई भी अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अप्रेंटिसशिप की ऑफिशियल वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और वहां से आप इसका जो स-, अ, दिया गया प्रोफाइल का उसका आपको यहाँ पर प्रिंट करा लेना है और इसके बाद अटैच करना है। 6 नंबर पे आधार कार्ड कहा जा रहा है। देखिए आधार कार्ड तो यहाँ पर अनिवार्य है, लेकिन आपके पास पैन कार्ड भी होगा तो आप अटैच कर दीजिएगा, अगर नहीं होगा तो कोई जरूरत नहीं है। 7 नंबर पे देखेंगे तो यहाँ पर कहा जा रहा है निवास प्रमाण पत्र की स्वप्रमाणित छाया प्रति। तो निवास प्रमाण पत्र आपके पास होगा तो उसको आप टू कॉपी कराकर यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। इसके बाद 8 नंबर पे आप देखेंगे तो इसमें कहा जा रहा है जाति प्रमाण पत्र अर्थात कास्ट सर्टिफिकेट जो कि लगेगा। इसके बाद यहाँ पर कोविड नाइन्टीन टीकाकरण प्रमाण पत्र भी लगेगा, इसका भी आप टू कॉपी अटैच कर दीजिएगा। नीचे आप आएंगे साथियों तो यही चीज यहाँ पर इंग्लिश में लिखा गया है, तो इसको आपको दोबारा यहाँ पर बताने की कोई जरूरत नहीं। और ध्यान रखिएगा कोई भी आपको अदर जानकारी चाहिए तो यहाँ पर इन्होंने अपना टेलीफोन नंबर दे रखा है, डायरेक्ट आप इस पे फोन करके भी इस जगह जानकारी ले सकते हैं। और इसमें ध्यान रखिएगा फॉर्म भरते समय आप कोई भी गलती यहाँ पर कर देते हैं तो जो आपका फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा।
यदि आप चाहते हैं कि मैं इस पे बताऊं कि कैसे मोबाइल के द्वारा या आप इसको ऑफलाइन फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, अप्लाई करने का प्रोसेस क्या है, तो कमेंट में जरूर बताइएगा, इस पर मैं वीडियो बनाकर आपको दे दूंगा।